हेलो एवरीवन, तो मैं हाजिर हूँ आप सबके साथ आपका स्केड्यूल लेकर डे टू का। डे टू में आपको क्या करना है, जो 20 नंबर सीरीज हमने डे वन में की थी डिफरेंस वाली, वही 20 नंबर सीरीज आपको उसी तरीके की डे टू में और लगानी है। ये पहला काम हो गया आपका। दूसरा काम, आज आपको डीआई नहीं करना, बस जो कल पांच क्वेश्चन डीआई के लगाए थे डे वन पे वो आपको रिपीट करने हैं फिर से, और एक एक पॉइंट उनका और ज़्यादा क्लैरिफाई करना है। आगे आपको क्या करना है, जो अरिथमेटिक के दस क्वेश्चन आपने कल लगाए थे वही आपको दोबारा एक बार ट्राई कर लेने हैं। फिर साथ में आपको सिंप्लीफिकेशन के कल क्वेश्चन दस थे, आज आपको वो क्वेश्चन बढ़ाकर तीस कर देने हैं। सवाल करने कौन से हैं, जिनमें आपको square, cube, square root, cube root ये ज़्यादा मिले, वो सवाल लगाने की कोशिश आज आपको करनी है। सवाल लगाने के साथ साथ आपको देखते रहना है कि माइंड में कि यार ये किसके आसपास का स्क्वायर है, ये किसके आसपास का, ताकि अगली बार जब आपको स्क्वायर स्क्वायर रूट पे कोई डाटा आए तो आपको कंफ्यूजन हो तो कम हो, वैसे तो होनी नहीं चाहिए, थोड़ी कम हो, डे बाय डे इंप्रूवमेंट होता रहेगा, ठीक है। सो ये काम फिर से आपको रिपीट सुन लेना जो मैंने अभी भी बोला। इसके साथ आपको क्या करना है, आपको प्रोबेबिलिटी के दस क्वेश्चन लगाने हैं, बिल्कुल आम क्वेश्चन जो होते हैं ना, बिल्कुल आम क्वेश्चन सिंपल से, जो आप कॉइन्स के, डाइज के, जिसके भी आपको लगाने का मन करता है कॉइन्स का लगा लो, बिल्कुल दस आम क्वेश्चन कॉइन्स के आप प्रोबेबिलिटी के जरूर लगाइएगा। तो ये आपका, अगर प्रोबेबिलिटी आपने नहीं पढ़ा तो प्रोबेबिलिटी हटाकर आप वो टॉपिक के दस क्वेश्चन कोई आम सवाल लगा लीजिए जो आपने पढ़ा हुआ है अब तक। तो ये आपका डे टू का स्केड्यूल है, इसको लिखते रहिएगा अपने स्केड्यूल को कि डे वन पे ये किया था, डे टू पे ये किया था। तो ये आपका डे टू का स्केड्यूल है। और अगली वीडियो में मैं आपको IDBI के बारे में बताऊंगा कि IDBI के बारे में क्या आप भर सकते हैं, क्या आपको भरना चाहिए, क्या फ़ायदा होगा, तो उसकी वीडियो आपको मिल जाएगी। तब तक के लिए take care, bye bye, thank you. Subscribe कर लीजिए और वीडियोस के लिए।